Hello, good morning friends. Friends, so many of you actually have asked me to speak to you about the trend lines, volatility, stop loss. तो आज का जो Video है, मैंने कहा चलिए इसी के अंदर एक नया Video बनाते हैं, जैसे लोगों की रिक्वेस्ट आई है। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको फ्रेंड्स एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो Video है मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही बनाता हूँ अक्सर, ठीक है ना। वो इंग्लिश में इसलिए बनाता हूँ क्योंकि जैसे साउथ इंडिया में लोग हैं वो हिंदी नहीं समझते हैं, और जो मुझको फॉलो करते हैं यूएस, कनाडा वगैरह के अंदर, बाहर देशों में, वो भी हिंदी नहीं समझते हैं। तो मैं हिंदी और इंग्लिश इसलिए Video हमेशा दोनों बनाता हूँ, और इन दोनों के बीच में करीब 10 दिन का अंतर होता है, 10 दिन का, 12 दिन का, 8 दिन का, जैसे भी सिचुएशन बैठती है। तो फ्रेंड्स मैं आपको आज जो है trend lines के बारे में बताना चाहता हूँ। फ्रेंड्स ये जो trend lines हैं, एक मिनट ज़रा, trend line से पहले मैं दो चार बातें आपसे और भी कर लूँ कि फ्रेंड्स ये जो मैं जितने भी मैं Video बनाता हूँ ये सिर्फ कैश मार्केट के Video हैं, इसके अंदर फ्यूचर एंड ऑप्शंस के Video नहीं हैं। कैश मार्केट के वीडियोज़ इसलिए हैं क्योंकि इसमें रिस्क कम है और हम सिर्फ UPTREND के अंदर डील करते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ है कि जो रिस्क अवॉइड करने के लिए सिर्फ जो है पोजिशनल ट्रेड और स्विंग ट्रेडिंग के अंदर ही Video बनते हैं। और बहुत लोगों ने फ्रेंड्स मेरे से पूछा है कि ये जो स्टॉप लॉस है ये आप बताते नहीं हैं कभी भी, तो उनको मैं बताना चाहता हूँ क्योंकि हम सिर्फ UPTREND के अंदर डील करते हैं और वो भी स्विंग ट्रेडिंग और पोजिशनल ट्रेड में, तो उस स्टॉप लॉस का जो महत्व है थोड़ा सा कम हो जाता है। जैसे कोई ट्रेडर है जिसने कि मतलब 2 साल के लिए पोजीशन लेनी है या 10 साल के लिए लेनी है, तो वो क्या करेगा वो स्टॉप लॉस का। फिर भी अगर आपको स्टॉप लॉस रखना ही है तो जो आपकी जो प्राइस है, जो भी आपकी बाइंग प्राइस है उसके ऊपर 2% आप जोड़ लीजिए ब्रोकरेज कवर करने के लिए और आप स्टॉप लॉस लगा दीजिए उसको। लेकिन जब हम UPTREND के अंदर एक स्ट्रॉन्ग शेयर को लेके चलते हैं तो ये जो है स्विंग ट्रेडिंग और पोजीशन, स्विंग में तो लगा सकते हैं, पोजिशनल में तो लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये 5-6 महीने, 7 महीने, 1.5-1.5 साल तक भी निकल जाएगा। स्टॉप लॉस जो है 2-4 दिन के अंदर ही एकदम मीनिंगलेस हो जाएगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है कि फ्रेंड्स जब हम UPTREND के अंदर रहते हैं ना, तो there is always a chance of recovery of losses. जिन लोगों ने ऑलरेडी जो है पैसा गंवाया है शेयर मार्केट के अंदर, वो अगर मतलब ये UPTREND के अंदर रहेंगे, कहीं कुछ गलती भी होगी ना तो ऑटोमेटिकली वो करेक्ट हो जाता है, ठीक है ना। तो इसलिए क्या है, Recovery जो है मतलब पैसे की जो है ये थोड़ी आसानी से हो सकती है, इसमें कोई शक नहीं है। और जब भी आप पोजिशनल ट्रेड करें या स्विंग ट्रेडिंग करें तो उसके साथ जो है RSI और MACD का इस्तेमाल आप ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो जैसे हम ट्रेंड के लिए बोल रहे हैं, 3 तरह के ट्रेंड होते हैं, एक UPTREND, एक साइडवेज और एक डाउन ट्रेंड, ठीक है। ये जो है जो trends हैं, they will ये जो स्पेशली जो UPTREND है, it will tell you the momentum, ये मोमेंटम शेयर किस तरफ जा रहा है और इसकी ये target price क्या है, शेयर आज तक जो है यहीं तक आया है, यहीं तक शेयर आया है और इसकी जो टारगेट प्राइस है वो क्या है वो भी इंडिकेट करता है। जाएगा नहीं जाएगा वो चीज़ एक अलग है, लेकिन एक बार जो टारगेट प्राइस है वो तो एक्चुअली इस्टेब्लिश करता है, not establish करता है, इंडिकेट करता है कि टारगेट प्राइस जो है यहाँ तक हो सकती है, you are in the uptrend, ठीक है। लेकिन जब भी हम इसको trend lines को यूज़ करते हैं तो फ्रेंड्स हम हमेशा जो है UPTREND के अंदर ही रहेंगे, साइडवेज और ये दो ट्रेंड छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें रिस्क ज़्यादा होता है, ठीक है। अब लोगों ने पूछा है मेरे से कि ये जो charting.com है, इस charting.com में क्या हम स्विंग और पोजिशनल ट्रेड कर सकते हैं और इंटर ट्रेड भी कर सकते हैं? इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए charting.com नहीं है, ये सिर्फ इसके अंदर स्विंग ट्रेडिंग और पोजिशनल ट्रेडिंग होती है। फ्रेंड्स, इंट्राडे की ट्रेडिंग करने के लिए आपको जो आपका जो ब्रोकर है, जहां आपका डीमैट अकाउंट है, वो आपको फ्री उसका अपना सॉफ्टवेयर देगा और इंट्राडे ट्रेड आप वहीं से कर सकते हैं, नहीं तो जो है इंट्राडे ट्रेडिंग करना मुश्किल है, ठीक है। नाउ अभी हम देखते हैं कि ये वॉलेटिलिटी क्या है। फ्रेंड्स, जब आप ये charting.com में जाएंगे, अभी हम थोड़ी देर बाद इसका जो कनेक्टिंग Video है उसको भी देख लेंगे। जब आप charting.com में जाएंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ आपको दिखेगा lower indicators, overlays, moving average. Moving average हमको 10 और 15 की रखनी है, ठीक है। और यहाँ पर जो नाम है, जो भी आपका शेयर का आप चार्ट देखना चाहते हैं, आप यहाँ पर नाम लिखिए और उसको अपडेट कर दीजिए। और यहाँ पर जो है डेज़ है, कैंडल, और ये जो है टाइप ऑफ चार्ट्स वगैरह हैं, उसको भी आप जो है नीचे अपडेट है यहाँ से अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो लोअर इंडिकेटर्स हैं, ये RSI और MACD जो है ये लोअर इंडिकेटर्स हैं, ये यहाँ से आप कर सकते हैं। तो आपको सेटिंग क्या करनी है, एक मूविंग एवरेज की और दूसरी करनी है RSI और MACD, जो कि ये लोअर इंडिकेटर्स हैं। फ्रेंड्स, वॉलेटिलिटी के लिए मैंने जैसे हमेशा बोला है कि भाई 3 to 4 पर हमको 2% अगर कमाना है इंट्राडे के अंदर, तो हमको जो वॉलेटिलिटी है वो 3 से 4% की होनी से ज़रूर होनी चाहिए। भले ही हम किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर इसको जो है हम ट्रेड करें, करना ही पड़ेगा किसी और में ट्रेड। तो देखिए हमको वॉलेटिलिटी कहाँ से मिलेगी। वॉलेटिलिटी मिलेगी यहाँ charting.com से। यहाँ पर ओपन, हाई, लो, क्लोज दिया हुआ है। ये जैसे मैंने लिखा है हाई 106, लो 100 और ओपन 102, क्लोज 105। इसकी मैंने ये बनाई हुई है, वो ये ओपन, क्लोज, हाई और लो, ठीक है। तो अगर आप हाई और लो को कंसिडर करेंगे तो ये 102 के ऊपर जो है ओपन, सॉरी 100 इसका जो है लोएस्ट है, 106 जो है इसका हाई है। तो लो और हाई के अंदर जो है 6 रुपये का फ़र्क है। 100 रुपये के शेयर में 6 रुपये की इसकी वॉलेटिलिटी आ गई। तो हाई में से लो आप घटाएंगे तो आपको वॉलेटिलिटी मिल जाएगी। This is how it is. और अब फ्रेंड्स चलते हैं एक कनेक्टिंग Video में और वहाँ जाके देखते हैं कि ये जो है पूरा जो सेटअप है इसको अरेंज कैसे करना है। Thank you very much. अगर मेरा आपको Video पसंद आया तो प्लीज़ आप लाइक का बटन दबाइए और आप जो है प्रेस जो बेल बटन आप मेरे फ्यूचर्स Video को देखने के लिए। लेकिन एक बात फ्रेंड्स मैं आपसे बोलता हूँ ज़रूर, वो ये है बात कि आप जो है मेरे को अपने कमेंट ज़रूर दीजिए, यही मेरे को बताएगा कि मेरे को फ्यूचर में करना क्या है, कौन सा Video पोस्ट करना है। That is number one. Second, मेरा एक डिस्क्लेमर है कि स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर है कि कोई भी आप बाई और सेल करते हैं फ्रेंड्स, उससे बाई सेल करने से पहले आप अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र है, चार्टिस्ट है, ब्रोकर है, जिसे भी पूछना है आप प्लीज़ पूछिए, क्योंकि आपकी बाइंग और सेलिंग के अंदर मैं बिल्कुल रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। आपको प्रॉफिट होता है या आपको लॉस होता है, ये एक स्टैंडर्ड जो है स्टैट्यूटरी डिस्क्लेमर है। Fine, thank you very much. अब हम कनेक्टिंग Video में जाते हैं। Thank you. So friends, actually we are on the laptop now, और ये मैंने गूगल खोला है और गूगल के ऊपर ये मैंने रख दिया है charting.com, और ये charting.com के बाद ये नेक्स्ट जो मैंने स्टेप लिया है वो लिया है कि मैंने चार्ट के ऊपर क्लिक किया है। फ्रेंड्स, मैंने चार्ट के ऊपर जैसे ही क्लिक किया ये एक इंटरफेस एक्चुअली सामने आ गया है। ठीक है, इसको निकाल देता हूँ। अब आप देखिए यहाँ पर ये तीन चीज़ें लिखी हुई हैं, lower indicators, upper indicators and moving averages. ज़रा पहले ये जो लोअर इंडिकेटर्स हैं इनको चेक कर लेते हैं। यहाँ हमको चाहिए RSI और MACD। ठीक है, तो इसको मैंने क्लिक किया, RSI already लगा हुआ है, और फिर मैंने इसको यहाँ से MACD है, MACD भी लगा हुआ है, इसको मैंने क्लिक करके यहाँ से इसको अपडेट कर दिया। ठीक है, दूसरा चाहिए हमको मूविंग एवरेजेस, तो मैंने मूविंग एवरेजेस यहाँ पर लिया है, और मूविंग एवरेजेस देखिए यहाँ पर ये 21, 10, 15 हैं, तो ये 10 और 15 ऑलरेडी क्लिक्ड हैं, फिर भी मैंने इसको एक बार यहाँ पर क्लिक कर दिया है। फ्रेंड्स, अब आप देखिए यहाँ पर जो है ये निफ्टी का चार्ट है हमारे पास, ज़रा इसको निकाल देते हैं, थोड़ा बड़ा हो जाएगा शायद, नहीं हुआ बड़ा, कोई बात नहीं। तो अब हम देख लेते हैं यहाँ पर एक शेयर देख लेते हैं, टाइटन का देख लेते हैं। ये टाइटन कंपनी का शेयर है फ्रेंड्स, और ये खोलते ही आ गया है। अब आप ये देखिए यहाँ पर टाइटन का शेयर है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक जो था बेसिकली ये UPTREND के अंदर था। तो पहले इसका ज़रा एक ट्रेंड देख लेते हैं, ये इसका ट्रेंड देख लेते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक बेसिकली ये एक UPTREND के अंदर आया शेयर, फिर इसने सेल दिया, फिर सेल देने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर इसने फिर थोड़ा सा एक बारी रेस्ट किया यहाँ पर, ठीक है, और फिर यहाँ पर गया और ये फिर ये एक बारी जो है ये UPTREND के अंदर गया। तो बेसिकली लॉन्ग टर्म तो UPTREND के अंदर ये शेयर है ही। और अगर आपको याद हो, जैसे हमने पहले भी बोला था कि we can always जो क्विट एट the top, तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि एक जो है बेयरिश एनगल्फिंग बना हुआ है, तो यहाँ पर हमने जो है इसको क्विट कर दिया। ऑल्टरनेटिवली हम इसको यहाँ पर क्विट करते हैं, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पर देखिए ये डेट दी हुई है यहाँ पर ओपनिंग है, हाई है, लो है, क्लोजिंग है और ये चेंज है। अब आप देखिए कि हाई और लो के अंदर जो डिफरेंस है ना, ये 15 और 4 कितना, 15 और 4 हो गया ये 19। तो मतलब है कि 15 और 4 19 का अगर यहाँ पर ये है हाई और लो, सॉरी ये 82 है, ये 16 और ये है लो 40, 42 पॉइंट का एक्चुअली इसके अंदर लो बना, हाँ 42 पॉइंट का लो बना है। तो 11 ये इसका जो रेट है रफली से अबाउट 1200 है, इसके अंदर 42 का बना है, तो रफली 4% का इसके अंदर वॉलेटिलिटी हो गई, 4% का इसके हाई और लो का डिफरेंस हो गया, ठीक है ना। तो हमको वॉलेटिलिटी चाहिए थी, तो वॉलेटिलिटी हमको पता लग गई है कि इसकी 4% है, क्योंकि इसका जो हाई और लो का जो डिफरेंस है वो है 4% है। इसके नीचे आप देख लीजिए यहाँ पर ये लगा हुआ है RSI और ये MACD नहीं लगा यहाँ पर। फिर मैं एक बारी लोअर पे जाके मैं MACD को भी एक बारी अपडेट कर देता हूँ। यहाँ पर ये MACD यहाँ लगा नहीं था, ये मैंने ये MACD किया और ये MACD भी लग गया, ठीक है। तो MACD के हिसाब से भी ये सेल के अंदर है, लेकिन अगर आप ये देखिए RSI जो है इसका ऑलरेडी 33.56 है, तो बाय एंड लार्ज तो बाई बनता है, लेकिन क्योंकि इसके रिज़ल्ट ठीक नहीं थे इसलिए फ़िलहाल हम इसको छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स ये हो गया हमारा कि मतलब जो मेरे को पूछा था लोगों ने कि भाई ये जो शेयर है ये इसका trend कैसा है, तो trend तो इसका अभी तक अप trend के अंदर ही शेयर चल रहा है, लेकिन एक्चुअली इसने सेल यहाँ पर ऑलरेडी दे दिया है। लॉन्ग टर्म trend है वो इसका मेरे को लगता है शायद थोड़ा ख़त्म हो गया है फ़िलहाल, ठीक है। इससे पहले ये जो शेयर था ये बिल्कुल एकदम trend के अंदर था, अभी इसने सेल दे दिया और ये इसकी हमको वॉलेटिलिटी भी पता पड़ गई। इसके अलावा हमको ये भी पता पड़ गया कि ये यहाँ से जो MACD है, ये जो लोअर, ये देखिए लो में लगे हुए हैं MACD और ये तो ऊपर ये लो, ये जो लो इंडिकेटर्स हैं ये MACD वगैरह के हैं, ये मूविंग एवरेजेस हैं, और अपर के अंदर यहाँ पर जो है बोलिंजर बैंड वगैरह शायद हैं जिसकी हमको ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए मैं लगा के दिखा देता हूँ, ये यहाँ जो है बोलिंजर बैंड भी जो है मतलब क्या मतलब है कि जो अपर इंडिकेटर हैं ये प्राइस के ऊपर हैं, ठीक है ना। तो इसकी ज़रूरत नहीं है हमको, तो इसको निकाल देते हैं यहाँ से, और ये इसको निकाल दिया। और यहाँ से देख लीजिए कि ये जो है basically candle stick chart, closing price वगैरह सब यहाँ से ऑपरेट हो जाता है। यहाँ से जो है मंथ ऑपरेट हो जाएंगे कि आपको 1 साल का चाहिए, 2 साल का चाहिए, कब का चाहिए, ये सब यहीं हो जाएंगे। तो ये इस हिसाब से आ गया। देखिए कितना खूबसूरत इसने रन दिया है। फिर यहाँ पर आके ये देखिए इसका ये जो trend है यहाँ पर, सॉरी इसको ज़रा निकाल देते हैं। ये देखिए, इसने यहाँ से लेके यहाँ तक का इसने फर्स्ट क्लास ट्रेंड दिया है और यहाँ पर इसने सेल दिया। उसके बाद यहाँ पर जो है ये एक उसमें चला गया है, साइडवेज में चला गया, और इसके बाद जाने के बाद ये फिर मूविंग ये ऊपर गया और शायद अब फिर ये साइडवेज गया। सो ये friends actually this is like this के ये जो हमने जो है इसका डायरेक्शन भी मालूम पड़ गया, कहाँ से how to operate it भी मालूम पड़ गया और मैकडी और उसका ही मालूम पड़ गया। फ्रेंड्स, अगर आपको ये Video मेरा पसंद आया है तो प्लीज़ आप इसको लाइक करिए और बेल बटन दबाइए अब मेरे फ्यूचर नोटिफिकेशंस के लिए। Thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया आप मेरे साथ रहे। Thanks a lot, have a nice day.